नमस्ते, shriji ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ठेल में बिकने वाले खट्टे खट्टे मीठे मीठे पानी वाले गोल गोल फूले फूले गोलगप्पे। जी हाँ, जिसको देखकर हर किसी के मुंह में पानी आ जाता है और अच्छा खासा मूड भी बढ़िया हो जाता है। तो आज हम आपके साथ वही शेयर करेंगे, लेकिन उससे साथ मिलने वाला पानी और आलू वो भी आपके साथ बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसको बनाने के लिए हमने ली है 200 ग्राम के करीब सूजी। सबसे पहले हम उन टिक्कियों को बनाने के लिए उसका आटा लगाएंगे। उस सूजी को हम एक परात में करके और दो बड़े चम्मच हम उसमें मोयन के लिए ऑयल ऐड करेंगे। ये देखिए, मैंने वो ऑयल सूजी में ऐड करा है और उसको हम अच्छी तरह से धीरे-धीरे उसको सब पहले ऑयल को सूजी में मिक्स होने देंगे, जिससे कि हर पार्ट सूजी का जो है वो बहुत ही ऑयली सा हो जाए। ये देखिए सब हो चुका है। अब हम थोड़ा सा पानी डाल के एक अच्छा सा डोज तैयार करेंगे टिकिया बनाने के लिए। वो ज़्यादा पतला और ज़्यादा टाइट नहीं हो, क्योंकि यदि आप ज़्यादा गाढ़ा यदि आप टिकिया का आटा लगाते हैं तो वो सूजी बाद में फूलती भी है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा लूज़ ही रखना है। ये देखिए अब आटा बहुत अच्छा लग चुका है। अब हम उसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे सूजी फूल जाए। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये सूजी का आटा अच्छा खूब बढ़िया सूजी फूल चुकी है और वो एकदम तैयार है। अब हम एक लंबी सी लोई बनाकर उसकी छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। ये देखिए मैंने सभी लोइयों को छोटा-छोटा तोड़ लिया है टिकिया बनाने के लिए। ये देखिए सब लोइयाँ तैयार हैं। अब हम करने के लिए हम एक कढ़ाई में ऑयल गर्म करने के लिए रख देंगे। ये जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है हम चार से छः टिकिया बेल कर रख लेंगे। हमें ये सूजी की टिकिया बना रहे हैं तो इसको हम शेप लंबी देंगे और आटे की जो टिकिया बनती है वो गोल शेप की आती है मार्केट में, इसीलिए हमने थोड़ी-थोड़ी इसको लंबा करके बेला है। लेकिन ये, ये ध्यान रहे कि ये सूजी की जो टिकिया होती हैं वो आपको ज़्यादा बेल बेल के नहीं रखनी है, वो हैंड टू हैंड आपको तेल गर्म होने के बाद उसमें डाल देना है। लेकिन आटे की टिकिया तो हम सुखाने के लिए रख देते हैं, लेकिन सूजी की टिकिया को हमें हैंड टू हैंड आपको ऑयल में डालना होगा। इसीलिए मैं ज़्यादा सेक के नहीं रख रही हूँ, क्योंकि ऑयल जब तक वेट गर्म हो रहा है जब तक ही हमने वेट किया है। ऑयल ये देखिए गर्म हो चुका है। अब मैंने एक टिकिया को ऑयल में डाल दिया है और बराबर उसको हम चलाते जाएंगे टिकिया पर, जिससे वो फूल जाए। ये देखिए हम बराबर उसको चलाते जा रहे हैं। ये टिकिया का ये जब फूलेगी जब हम पलटे से उसको बराबर चलाते जाएंगे और उसके ऊपर भी ऑयल के आना चाहिए। ये देखिए फिर उसको पलट देंगे। बहुत सुंदर ये सभी टिकिया हमारी इसी तरह से फूलेंगी। देखिए बहुत सुंदर ये सब फूलती जा रही हैं। और इसको मीडियम फ्लेम हम बिल्कुल भी नहीं रखेंगे, हाई फ्लेम पर ही हमें सेकनी है ब्राउन होने तक।
ये देखिए, मेरी सब टिक्कियाँ फूल रही हैं और मैं बहुत ही अच्छी इनको सेक सेक करके एक साइड में रखती जा रही हूँ। और ये अब आपको दिखाएँगे हम कि ये कितनी क्रिस्पी होंगी, क्योंकि टिकिया जब तक क्रिस्पी नहीं हो, फूली हुई नहीं हो तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है और इसको स्टफिंग करके यदि हम लेंगे तो वो बहुत ही बढ़िया लगेगी।
बहुत गंदा आज थोड़ी पीली।
ये देखिए बहुत सुंदर टिकिया लग रही है, लेकिन टिकिया बनाने से ही काम नहीं चलता है। अब हम उसका पानी भी तैयार करते हैं। टिकिया का पानी बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक मिक्सर ग्राइंडर में हमने थोड़ा सा धनिया और उसमें हमने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें आधा चम्मच नमक लिया है और एक चुटकी से थोड़ी ज़्यादा हमने ली है हींग और थोड़ा सा लिया है पानी। इन सब तीनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे और हम इसमें खट्टेपन के लिए हमने इसमें थोड़ा सा डाला है लेमन जूस और आप चाहें तो इसमें खट्टी अचारी भी ऐड कर सकते हैं और उसको हम एक महीन पेस्ट उसका तैयार कर लेंगे, जैसे चटनी बनती है। देखिए कितनी महीन चटनी तैयार हो गई है। अब इस चटनी को हम क्या करेंगे, एक बड़ी सी एक सिंगल जाली वाली जो चलनी आती है उसमें डाल देंगे और नीचे एक बाउल रखकर आप उसमें ऊपर से डालेंगे एक चम्मच के करीब काला नमक और डाल देंगे पानी और उसको बिल्कुल छान लेंगे। ये देखिए, क्योंकि चटनी का जो रवा है वो रह जाएगा चलनी में और नीचे आ जाएगा पतला पतला पानी। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से इसे प्रेस कर करके हमने छान लिया है और ये टिकिया का पानी अब एकदम तैयार है, जो बहुत ही बढ़िया लगेगा खट्टा खट्टा। आप चाहें तो इसमें ऊपर से बूंदी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। चलिए तो अब टिकिया बन गई, पानी बन गया, अब रह गए उसके आलू। अब उसको आलू बनाने के लिए हमने पाँच से छः बॉइल्ड आलूओं को हाथ से फोड़ फोड़ कर रख लिया है। आप चाहें तो उसको महीन महीन चक्कू से काट भी सकते हैं, लेकिन मुझे टिकिया में आलू जो है वो फोड़ कर आलू जो में जो टेस्ट आता है वो शायद कटे हुए आलूओं में नहीं आता। तो मैंने फोड़ के आलू लिए हैं और उनको अच्छी तरह से उसको फोड़ लिया है और उसमें हमने डाला है थोड़ा सा भुना जीरा, काला नमक, ये देखिए, और उसके बाद हम डालेंगे इसमें चटनी। जो आपने चटनी ली थी वो उसमें हम थोड़ी सी आलू में भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, आलू में चटनी, जीरा वगैरह सब मिक्स हो चुके हैं और आलू हमारे एकदम तैयार हैं। ये देखिए, अब तैयार है हमारे आलू। अब हम अपने गोलगप्पे की हमारी फुल रेसिपी पूरी हो चुकी है। अब इस टिक्कियों को आप पानी के साथ, आलू के साथ भरकर एंजॉय कीजिए और मुझको शेयर करके ज़रूर बताइए कि कैसे बने।